बहुती ब्यूटिफुल बैस अगर दूद की बात करें तो इसमें अभी 14-15 लेटर दूद अभी त्यार है विबंदू यह तीसरा बैस है हमारा गाड़ीम लोड होने लग रहा है भी बहुती अच्छी आइट लैंद बहुती शानदर मूरा नसल गी बैस है दो टाइम चार ट टाइम दूद देखके बैस मिलेगा गारंटी के साथ बैस मिलेगा थारा लेटर दूद इसने फर्स टाइम में दिया हुआ है 6-7 दिन डिल्यूरी होके हो गया करशे थ्रीवंदू मैं वीजे पान्नू वीजे पान्नू डैरी फार नापका स्वागत है आज अपने गोटे से साथ बैस लोग डोगे जा रहा है जो कि महराष्टर कोलापूर में जाने लग रहा है अगर बैसों भी बात करें दो बहुत ही आई क्वाल्टिया जानवर 20 लीटर 22 लीटर 24 लीटर दूद देने वड़ा सभी जानवर इस गाड़ी के अंदर है आईटलेंद आप देख ही पार यह कितना अच्छा है यह बैसे अभी थर्ट टाइम डिलीवरी होने वड़ा है अगर दूद की बात करें तो इसमें अभी 14-15 लीटर दूद अभी त्यार है जिस भी शित्क्री भाई को अर्याना नसल का अगर मुरा बैस लेना है तो जो मारा नंबर है उस स्क्रीन पे आपको मिल जाएगा एक बार हमारे से संप्रक जरूर करें इदर आने बाद अगर किशो दो टाइम तीन टाइम चार टाइम दूद देखके बैस मिलिया गरन टेस अब यह लोड देख पारे हो आप यह पूरा पूरा बैस अपना अभी लोड होने वाड़ा जो की कोलापूर में जाएगा और यह लोड हमारे पास से संदीप पाटिल जो की कोलापूर में रहने वाड़े हैं उनके पास यह बैस से अपना जाने वाड़ा है यह जो बैस अभी दिल्यूर होने वाड़ा है बहुती अच्छा आइट लेंथ आडर क्वाल्टी अगर दूद की बात करें तो इसका फर्स्ट टाइम का जो मिल्क रिकोर्ड है लग बगे के थारा लेटर दूद इसने फर्स्ट टाइम में दिया हुआ है शड़ की क्वाल्टी देखो सेपरेट सेपरेट शेड़ बिल्कुल आइट लेंथ की बात करें तो बहुती ज्यादा बहुती ब्यूटिफुल बैस लग बग इसका भी च्यार से पांच दिन दिल्दिल्यू टाइम का बाकी है अगर आप की बार दूद की बात करें तो एक 23-24 लिटर दूद की उमीद हम इस बैस चे रख सकते हैं यह अपना बैस आज लोड होगे जाने लग रहा है महराश्टर कोलापूर में प्रिबंदू जो यह पुसुदन आप देख पारे हो यह भी शेकिंड टाइम डिल्यूरि लेंद रिंग क्वाल्टी और अडर क्वाल्टी बहुत ही अच्छी है इसको डिल्यूरी हो गया अज लग बगए गया 6-7 दिन डिल्यूरी हो गया और 14-15 लिटर दूद अभी त्यार है सित्के बंदू जो यह बैस आप देख पारे हो यह भी थर्ड टाइम डिल्यूरी होने वाड़ा है अगर आइट लेंद की बात करें दो बहुत है अच्छा आइट लेंद अडर क्वाल्टी आप देख ही पारे हो यह बैस लगबग भी तीन से चार दिनों एक बच्चा देने वाड़ा है अगर दूद की बात करें तो सेकिंड टाइम में इस ने लगबग एक ठारा लिटर दूद इस बैस ने दिया हुआ है आप देख भी रहोंगे बहुत यह थाइट लेंद शड़क क्वाल्टी देखो कैसा है जितना पसूदन आप देख पारे हो से भी पसूदन है एक शेक बड़कर पसूदन है इस गाड़ी में लगबग एक बारा लिटर से लेके और लगबग एक तेईस चोबिस लिटर तक क बैसे जो कि लोड होके मारा कोला पुर जाएगा आव आपको यह उर दिखाते हैं भी गाड़ी में बैसों लोड कैसे करते हैं यह मारा गाड़ी है लगबग इसका लंबाई है 22 पिट का जो बैसों का खाना है रस्ते में जो बैसों खाने के लिए लगता हो पूरा उपर बैसों की से त्री बाई पूछते हैं बच्चों कैसे बांदते हो बच्चों क्या होता बच्चे मर जाते हैं ऐसा कुछ भी नहीं है यह रस्ची लगाई हुई है यह जो रस्ची है इससे पिछे-पिछे बैस रहेगा हमारा और लगबगी इस रस्ची साहगे के चेयार बीच में रशी को बांद दिया अब आपको दिखाएंगे गाड़ी में लोड करते हो वैसों को वैसों लोड कैसे किया जाता है अगर किसी भी शितक्रीब आएगो अर्याना मुरा नसका बैस लेना है तो हमारे सिशंप्रक जरूर करें हमारा जो आदमी है लेबर हाफ के गोटे पहाएगी चार दिन लगो पांस लिए दस दिन लगो आपके गोटे वे बैसों सेट करके देने आकाम हमारा है यह नहीं है वह बैस दे दिया और दुबारा मतलब समने वड़ा कुछ हो जाए बैस दूर दे या ना दे ऐसा कोई भी प गारेंटी के साथ प्रिबंदू ये अपना अभी लोड चालू हो गया है फर्ष्ट बैस अभी गाड़ी के अंदर जाने वाली है कि अधिक्री बंदू ये दूसरा बैस अपना अभी गाड़ी में लोड होने जाने लग रहा है देख पार ये ओडरे क्वाल्टी बैस की बहुती बड़े ओडरे क्वाल्टी की बैस है अगर ऐसा पसुद होना आपको भी लेना तो हमारे सिसंप्रक जरूर करें बंदू ये तीसरा बैस है हमारा गाड़ी में लोड होने लग रहा है भी बहुती अच्छी आइट लैंद वह गया है ये जैसा कि आप देख पार हो जो 3 भैस हमारा वह 3 भैस आगे लग गया दोस्तों मेरा पूरा गाड़्य लोड हो तो क्या है ये 7 भैस भी लोड़ोगे वीजे पनुडरी फारम से रवाना हो गया है अगर किसी विशित्क्री भाई को भैस लेना है तो हमारे से संप् अच्छार